दोस्त आप बहुत बार देखे होंगे कि जब किसी की देथ हो जाती है तो लोग R.I.P. रीप शाब्द का प्रयोग करते हैं जिसका मतलब है Rest in Peace हिंदी में शान्ती से अराम करो अब यह बताने के ज़ुरत नहीं है कि शान्ती से अराम करो और भगवान उनकी आत्मा को शान्ती दे में क्या आंतर है रीप एक परकार से देखा जाए तो हिंदू की अंतिम संसकार प्रगिया के बिरुद है हिंदू मन्यताओं के अनुशार, मनुष्ये के पाप और पुन्य का हिशाव उसके उसी जीवन में हो जाता है या फिर अगले जनल में होता है इसके लिए उशे कबर में इंतजार नहीं करना होता है अता हिंदू मनुष्य के मृत्य पर रीप लिखना या बोलना अनुचित है मृत्य के सूचना पर रीप लिखना गलत नहीं है यह बिल्कुन सही है पर उन समुधाय के लोगों के लिए जिने कबर में दफनाय जाता है उन सभी शमुधाय के व्यक्तियों के निधन पर रीप ही उचित है जो शमुधाय शव को कबर में दफनाय करते हैं उनके इमन्यता है कि क्यामत के दिन जब सभी मनुश्य के पाप और पुन्य का हिशाब किताब होगा तब कबर में दफन सभी लोग बहार आएंगे इसलिए कहा जाता है कि क्यामत का दिन आने तक कबर में शांती से अराम करो अथार्थ रीप कहा जाता है तो दोस्त ये जनकारी आपको कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करते ज़रूर बताएं और ऐसे कि क्लोलिजबल मौटिविस्टनल पर इंस्पारिस्टनल विडियो की लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब परेगे धन्यवाद